नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। पीएम मोदी 8 से 14 नवंबर तक Maharashtra में करेंगे धुआंधार 11 रैलियां। Yogi Adityanath भी संभालेंगे कमान। भाजपा का दावा, राज्य में बनेगी फिर से डबल इंजन की सरकार। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए अमित शाह ने जारी किया संकल्प पत्र। बोले, BJP की सरकार बनी तो चुन चुनकर निकाले जाएंगे बांग्लादेशी घुसपैठिए, हर हाल में लागू होगा यूसीसी। Maharashtra चुनाव को लेकर 6 नवंबर को Nagpur से Rahul गांधी शुरू करेंगे चुनाव प्रचार। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस की बड़ी सुरक्षा को लेकर संजय राउत ने उठाया सवाल। अरविंद केजरीवाल ने शुरू की दूसरे चरण की पदयात्रा। आप सांसद संजय सिंह ने BJP पर साधा निशाना, बोले साजिश रचने में BJP नाकाम। जमीयत उलमाए हिंद के अध्यक्ष Maulana Arshad मदनी ने वक्फ बिल पर दिया बयान, बोले मुल्क में रहने वाले मुसलमानों के लिए बना रहे जहन्नुम, ये हड़पना चाहते हैं मुसलमानों की जमीन। सबसे पहली खबर में बात पीएम मोदी की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Maharashtra में 20 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर 8 से 14 नवंबर तक राज्य में पार्टी के प्रचार के लिए कई रैलियां करेंगे। बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी राज्य में करीब 11 रैलियों को संबोधित करेंगे। इसके अलावा गृह मंत्री अमित शाह भी राज्य में चुनाव से पहले करीब 20 रैलियों को संबोधित करेंगे। वहीं Yogi Adityanath भी यहां की कमान संभालते हुए 22 रैलियों के जरिए अपने हुंकार भरेंगे। इतना ही नहीं, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री और भाजपा प्रमुख जेपी नड्डा के लगभग 13 रैलियों को संबोधित करने की खबर है। वहीं BJP नेताओं का कहना है कि इस बार भी राज्य में फिर से डबल इंजन वाली सरकार बनने जा रही है। इतनी बड़ी मात्रा में रैलियों का आयोजन किया जा रहा
देखिए, डिफरेंस कांग्रेस पार्टी की तरफ से क्या होगा, कितनी रैलियां होंगी, कौन जाएगा, एक साथ होगा नहीं होगा, कोई इसकी जानकारी नहीं है। बस इतनी है कि 6 तारीख को Rahul गांधी जा रहे हैं। आगे क्या रणनीति है, ज्वाइंट रैली करेंगे नहीं करेंगे, वो बिल्कुल नदारत है, क्योंकि ये आपस में ही लड़ झगड़ रहे हैं, आपस में ही साजिश कर रहे हैं, आपस में ही कौन मुख्यमंत्री होगा इस रेस में लगे हुए हैं mva के लोग, ये महाविकास अघाड़ी के लोग।
है। जी।
इधर जो लाइनअप नजर आ रहा है कि अमित शाह, प्रधानमंत्री मोदी और Yogi Adityanath की 22 रैलियां, इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि बटोगे तो कटोगे, एक रहोगे तो सेफ रहोगे, ये मूल मंत्र होगा। और हो भी क्यों ना, क्योंकि जिस हिसाब से मुस्लिम तुष्टिकरण में विपक्ष पूरी तरीके से अपनी एनर्जी को लोगों ने झोंक दिया है और अनर्गल मुद्दों के ऊपर ये हिंदू समाज को कोसते रहते हैं, हिंदुओं पे हमला करते रहते हैं, आस्था के प्रतीक चिन्हों को निशाना बनाते हैं, तो ये ऑलरेडी एक पोलराइज्ड इलेक्शन शुरू से है। और सबसे बड़ी बात ये कि हरियाणा के चुनाव के बाद जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी का मोराल और उनकी जो मनोबल टूटी है, साफ-साफ नजर आ रहा है कि BJP को Maharashtra में एज है।
वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा का संकल्प पत्र जारी कर दिया है। भाजपा के संकल्प पत्र में 300 यूनिट बिजली फ्री समेत कई बातों का जिक्र किया गया है। इस मौके पर मंत्री अमित शाह ने कहा कि पूरे देश में यूसीसी हर हाल में लागू होगी, लेकिन आदिवासियों को इसके दायरे से बाहर रखा जाएगा। साथ ही कहा कि Jharkhand का ये चुनाव न केवल सरकार बदलने का चुनाव है, बल्कि Jharkhand का भविष्य सुरक्षित करने का चुनाव है। आगे कहा कि हेमंत सोरेन को घुसपैठियों में अपना वोट बैंक दिखाई देता है। घुसपैठियों की वजह से आदिवासियों की संख्या घट रही है, डेमोग्राफी बदल रही है और हेमंत सोरेन की सरकार अपनी धुन में मस्त है। मैं आपसे वादा करता हूं कि BJP सरकार आएगी तो घुसपैठियों को Jharkhand से बाहर निकाल कर ही दम लेगी। आज तो जमकर घर से अमित शाह।
देखिए, अमित शाह बार-बार इस बात को कह रहे हैं और ये मुद्दा दरअसल भारतीय जनता पार्टी इसलिए उठा रही है क्योंकि Jharkhand में हाईकोर्ट का आदेश आया है कि वहां दामाद गांव बन रहे हैं। दामाद गांव किस तरह का होता है? ये बांग्लादेशी मुसलमान आते हैं, आदिवासी लड़कियों को बहला फुसला कर शादी कर लेते हैं और जमीन जायदाद के ऊपर कब्जा कर लेते हैं। और इस तरह के लोगों का एक अलग मुस्लिम बस्तियां बस रही है वहां पे, जिसको दामाद गांव कहते हैं कि इस तरह के जो घुसपैठी आए, लड़कियों को बहला फुसला करके शादी किया, जमीन हड़प ली और उन लोगों का गांव पे गांव बसता चला जा रहा है। हाईकोर्ट ने बाकायदा हेमंत सरकार को यह कहा कि आप इनके खिलाफ क्या कार्रवाई कर रहे हैं, भाई कोई धर्मशाला तो नहीं है देश। तो ये एक बड़ा मुद्दा बनता चला जा रहा है और हेमंत बिस्व शर्मा बार-बार इस बात को कह रहे हैं, जो बात अमित शाह ने आज पुरजोर तरीके से रखा कि वो दिन दूर नहीं, 50% पॉपुलेशन जो है वो मुसलमानों का हो जाएगा अगर इसे रोका नहीं गया।
कानून भी आ गया, सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ गया कि 1971 के बाद जितने भी घुसपैठिए आए हैं उनको किसी भी कीमत पर आप नागरिकता नहीं देंगे, वो नागरिक नहीं बन सकते, चाहे आपने आधार कार्ड बनवा लिया हो, इलेक्शन कार्ड बनवा लिया हो, राशन कार्ड बनवा लिया हो। तो ये मुद्दा बड़ा मुद्दा बनता चला गया है Jharkhand के अंदर। चूंकि वहां पे हेमंत सोरेन की सरकार थी, सपोर्टेड बाय कांग्रेस पार्टी, इन लोगों ने इस मुद्दे को नजरअंदाज किया और ऐसा लग रहा है कि ये नजरअंदाज करना इनको बहुत महंगा पड़ गया।
जी, इस खबर में बात Rahul Gandhi और संजय राउत की। Maharashtra में चुनावी बिगुल बज चुका है। इस बीच खबर है कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे Rahul Gandhi के साथ 6 नवंबर को Nagpur से कांग्रेस के प्रचार अभियान की शुरुआत करेंगे। इसके अलावा mva की मुंबई में एक संयुक्त रैली होगी जिसमें शरद पवार और उद्धव ठाकरे भी शामिल होंगे। वहीं Maharashtra के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस की अचानक सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इसको लेकर शिवसेना उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने तीखा तंज कसा है। संजय राउत ने कहा कि अचानक ऐसा क्या हुआ जो हमारे गृह मंत्री फोर्स वन के कमांडो के घेरे में घूम रहे हैं? क्या उनके ऊपर इजराइल हमला करने वाला है? यूक्रेन के लोग आने वाले हैं, उनके साथ युद्ध होने वाला है? इस तरीके की बयानबाजी क्यों?
देखिए, ये जो संजय राउत है, ये अकेला ही बयान दे देकर mva को हरवा देगा। इसकी भाषा ऐसी है कि लोगों को घृणा आती, घिन आता है कि भाई किस तरह का व्यक्ति है। और और उद्धव ठाकरे हर हमेशा इनको आगे करके लेके चलते हैं। अभी एक और मसला आया कि एक सांसद ने, शिवसेना के सांसद ने साइना एनसी को अपशब्द कह दिए, उसने माफी मांग ली और ये उसको डिफेंड कर रहे हैं। तो राजनीति में तो मुंह से ही आपको वोट मिलता है, मुंह से ही आपको हार भी मिलती है।
हम्म।
कटु वचन आप कहोगे, लोग आपको रिजेक्ट करेंगे। और ये बात उद्धव ठाकरे को समझ में नहीं आ रही। अब रैलियां कर रहे हैं, भाई Nagpur में क्यों नहीं आपने किया mva की रैली? Nagpur के साइड में Rahul Gandhi अकेले करेंगे, मुंबई में आपने ज्वाइंट करवाया, भाई ऐसा क्यों इस तरह का प्लान बन रहा है? इसका मतलब कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है। कांग्रेस की अकेली रैली होगी तो उसमें क्या वो सावरकर को गालियां देंगे, साथ में रहेंगे तो सावरकर की पूजा करेंगे? कई सारे विरोधाभास ये महाविकास अघाड़ी के पूरे कैंपेन में नजर आ रहा है। अभी तक भी सेटल नहीं हो पाया है कि कौन कितने सीटों पर लड़ेगा। इससे ही आप अंदाज लगा सकते हैं कि कितना लुंज पुंज तैयारी है।
जी, और अब बात आम आदमी पार्टी की। दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी ने कमर कस ली है। आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल राजौरी गार्डन से पदयात्रा के दूसरे चरण की शुरुआत कर चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के बयान बटोगे तो कटोगे पर पलटवार करते हुए आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने कहा है कि बटोगे तो बर्बाद हो जाओगे। संजय सिंह ने कहा कि आम आदमी पार्टी ने अरविंद केजरीवाल ने कई विधानसभाओं के अंदर पदयात्रा शुरू की। पहले चरण की पदयात्रा में जनता का अद्भुत प्यार और आशीर्वाद मिला है। इसी से बौखलाकर BJP ने अरविंद केजरीवाल पर हमले की कोशिश की और इस यात्रा को रोकने की नापाक कोशिश की गई है। ये इस तरीके की बयानबाजी करें, कह रहे हैं कि अपार समर्थन और प्यार मिल रहा है।
देखिए भाई, अपार समर्थन तो दिख रहा है भाई, अपार समर्थन के लोग केजरीवाल को देखने के लिए जान लगाए हुए हैं, कूद पड़ रहे हैं, भीड़ आ रही है। वैसे तो कोई खबर है नहीं कहीं भी ना आपके, अगर भीड़ आई है तो आप तो हर छोटी छोटी चीजों को लेकर के ट्वीट करते हो, मीडिया में दिखाया जाता है। भीड़ नहीं है इसलिए मीडिया दिखा नहीं रही, और वहां पे लोग आ कौन रहे हैं? आपको विरोध करने वाले। भाई पहले चरण में ही महरौली में आपने किया, आपने विकासपुरी में किया, हर जगह काले झंडे दिखाए गए। विकासपुरी में तो बवाल मच गया, महिलाएं भी सड़क पे आ गई, वो झंडा दिखा रही थी काले काले और साथ में बॉटल लेकर के आई थी कि ये गंदा पानी, और गंदे पानी से याद आया स्वाति मालीवाल जो आपकी राज्यसभा में सांसद है, वो मुख्यमंत्री आतिशी मार्लेना के घर पे वो काला बॉटल किसी एक्स आर्मी के घर से उसके टैप से निकाली थी। तो आपकी झूठ आपके पीछे पीछे साय की तरह चल रहा है। आपने जो अब तक पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए जितने भी चालबाजियां की, वो आपके साय की तरह आपके साथ चल रहा है। BJP वाले तो कर ही रहे हैं, लेकिन जिस हिसाब से आपकी 22 साल की सखी स्वाति मालीवाल रोज आपको आईना दिखा रही है, वो आपके पूरे कैंपेन और आपके पूरे झूठ की पोल खोल रही है।
जी आखिरी खबर में बात Maulana Arshad मदनी की। जमीयत उलमाए हिंद के अध्यक्ष Maulana Arshad मदनी ने वक्फ संशोधन बिल को लेकर बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा कि इस मुल्क में रहने वाले मुसलमानों के लिए जहन्नुम बना रहे हैं, जो हो रहा है वो मुल्क को आग लगाने के लिए हो रहा है। दिल्ली के अंदर हमारी मस्जिदें 400-500 साल पुरानी है, कौन 500 साल पुराने दस्तावेज पेश करेगा? मदनी ने कहा कि आप मुसलमानों की जमीन को हड़पना चाहते हैं, आप हराम की खाना चाहते हैं। वक्फ अल्लाह की मिल्कियत में दी गई है, हम बाहर से नहीं आए हैं। अगर हिंदू गुजर है तो मुसलमान भी गुजर है, अगर हिंदू जाट है तो मुस्लिम भी जाट है। कश्मीर जाके देखो, वहां मुस्लिम भी ब्राह्मण है, जिसको जो मजहब पसंद आया उसमें चला गया। इस तरह की बयानबाजी से क्या फर्क पड़ेगा?
देखिए, मुझे लग रहा है ये मुसलमानों को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसमें दो तीन विरोधाभास उनके भाषण में। पहली चीज, चलो अच्छा हुआ मान लिया कि पहले सब लोग हिंदू थे, सारे लोग हिंदू थे, तो ये मुसलमान बने कैसे? तो आतताई आए बाहर से। 500-600 साल पहले की मस्जिदें हैं, तो किसने मस्जिदें बनाई? वो वक्फ का कैसे हो गया? भाई कोई लुटेरा आया, जमीन लूटा, हिंदुओं की जमीन थी ना। आप दोनों ही बात तो नहीं कर सकते कि भाई हिंदू थे पहले सारे लोग। आप तो यही कह रहे हो कि ब्राह्मण भी थे, गुजर भी थे, सब लोग थे। इस्लाम में तो होता नहीं जाति प्रथा। इसका मतलब सब कुछ हिंदुओं का था, बाहर से लुटेरा आया, उसने मस्जिद बनाई। तो आप इतने बड़े आलिम हैं, इस्लाम के ज्ञाता हैं, तो ये बता दीजिए कि क्या चोरी की हुई चीजें, लूट की हुई चीजें, पॉकेटमारी की गई हुई चीजें, पाप से कमाई गई, हिंसा के आधार पर कमाई गई जायदाद को क्या वक्फ को आप दे सकते हैं? क्या इस्लाम इसको कबूल करता है कि चोरी करके आप जकात दो, जमीन किसी की छीन के, किसी पे कब्जा करके आप उसको वक्फ में डालो? ये कौन सा इस्लाम आप पढ़ा रहे हो? ये तो आप देखिए कि मुसलमानों को बरगलाने के लिए, भावनाओं को भड़काने के लिए ये भड़काऊ मौलाना ये बेकार की बातें कर रहा है। कारण 500-600 साल पहले आपकी मस्जिद है, ठीक है, कौन कागज मांग रहा है आपसे? कागज नहीं मांगा जा रहा है कि जो 500-600 साल से आपके पास है वो जमीन के ऊपर सरकार उसको हड़पना नहीं चाह रही है। केस वहां बनेगा जब आपने किसी की जमीन को कब्जा कर लिया और वो सामने वाला आदमी आ रहा है और वो कह रहा है ये हमारी जमीन है, ये हमारे पास कागज है। डिस्प्यूटेड लैंड, भाई डिस्प्यूट होगा तभी तो उस पर फैसला होगा। अगर कोई शख्स आके कहता है कि ये हमारी जमीन है, ये हमारी जमीन थी, ये है उसके सबूत, तो एक तरफ तो लोग सबूत दिखाएंगे और आप सिर्फ ये भाषणबाजी, और जो 500-600 साल है उसके ऊपर कोई कब्जा करने की कोशिश नहीं कर रहा। इसमें ज्यादातर जमीनें तो वो जमीनें हैं जहां मुस्लिम समाज के लोगों की ही जमीन को वक्फ बोर्ड ने निगल लिया। ये मुसलमान दर दर की ठोकरें खा रहे हैं कि वक्फ बोर्ड वालों ने हमारी जमीन, हमारी संपत्ति कब्जा कर ली, ये हमारे पास कागज है, वक्फ से हमें निजात दिलाओ।
तो ये नहीं कि हमारी मस्जिदें छिन जाएगी, मदरसे छिन जाएंगे, दरगाह छिन जाएंगे, ये नहीं। अगर कोई जमीन है, उस पर विवाद है, तो जो कोई उसके सपोर्ट में वैलिड डॉक्यूमेंट देगा, जमीन उसकी होगी, कोई दादागिरी नहीं चलेगी किसी की।
बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, capital TV को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।